इस्राइल की बंबारी को लेकर रूस ने बहुत कड़ा रुख अक्तियार कर लिया नंबर वन चानल के इस नंबर वन शो में आज सबसे पहले बात पोतिन की तरफ से आई वार्निंग की करने जा रहे हैं गाजा पर इस्रेल के बंबारी ने अब अमारिका और रूस को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया रूस ने कहा कि पश्यमेशिया का ये यूध अब बाखी इलाकों तक भड़क सकता है सवाल ये है कि क्या रूस अब ऐसी जंग की वार्निंग दे रहा है जिसमें इस्रेल विश्वयूद का एपिसेंसर बन जाएगा एक तरफ गाजा में बंबारी चल रही है इस्रेल का युद गाजा को पूरी तरह तबाह करने जा रहा है दूसरी तरफ इस्रेल पर हमला करने के लिए लेबन, सीरिया और इरान की वाज तयार बैठी है और तीसरी तरफ अमेरिका की सेंट्रल कमांड का बेड़ा इस्रेल को बचाने के लिए भूमध्य सागर में पहुँच चुका है यह अमेरिका का सबसे खतरनाक बेड़ा माना जाता है यूएसेस फोर्ट यूरप के आसपास तैनात रहकर उत्तरी अफ्रीका और पश्चिन एजिया में किसी भी वक्त बंबारी के लिए तयार रहता है अचाना कि इस एरक्राफ्ट में हरकत बढ़ गई है फाइटर एरक्राफ्ट लगातार लॉंच किये जा रहे हैं और इस पर तैनात स्पेशल पोर्ट किसी भी वक्त ऑपरेशन के लिए लॉंच की जा सकती है घाजा में हालात बहुत नाजोख है इसरैल दिन रात बंबारी कर रहा है सैक्रों लोगों की मौत हो चुकी है इसरैल अब अपने उपर हुए अटैक का बहुत बेदर्दी से बतला लेना चाहता है और यही वज़े है कि उसके बंब अब आम, नागरिक और हमास के बीच फर्क नहीं कर पा रहे हैं इस वक्त घाजा में जितनी भी इमारतें इसरैल की बंबारी में ढहती जा रही है वहां मलबे से बच्चों और बुड़ों की लाशे निकाली जा रही है ऐसी हर तस्वीर को देखकर फिलिस्तीन का समर्थन करने वाले देशों में गुस्सा उबाल खा रहा है मरकज मालूमात फी वजारत तस्चहा इस्टिशाद 413 मौातिनन मिन हम 78 तिफलन वह 41 सेड़ा बिल इदाफ़ा इला तस्जील 2300 जरीह सवाल है कि आगे क्या होगा तो इसका जवाब है जितनी मौत होगी गुस्सा दोनों तरफ उतना बढ़ता जाएगा पहले ही पूरी दुनिया में कोहराम मचा हुआ है दुनिया भर में गाजा को बचाने के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं यह बगदाद है और यहां लोग हजारों की दादाद में सड़कों पर मिकल कर प्रदर्शन कर रहे हैं इसरेल के साथ साथ अमेरिका के खिलाब बेनारे बाजी हो रही है इरान के साथ साथ लिबनन में भी घाजा के लिए समर्तन तेज हो गया है बेरूत में फिलस्तीन और हिजबल्ला का जंडा लेकर लोग सड़कों पर उता रहे हैं आदी जहें ने दाम इख्रवनन मकावमीन दी फलस्तीन महतलत लेकिन हालात तो इसरेल की अंदर भी बहुत नाजोग है सैक्रों लाशे उठाने के बाद इसरेल अब आर पार करना चाहता है और उसका टार्गेट है घाजा और वहाँ पर मौझूद हमास के अटे लेकिन इसरेल को तीन तरब से बहुत बड़े युद्ध की धंकी आ चुकी है लेटनन की मिलीशिया हेजबुल्ला ने कहा है कि वो इसरेल पर हमले के लिए तयार है इराक में इरान के समर्थन वाला मिलीशिया भी इसरेल को वार्निंग दे चुका है सीरिया ने अंजाम भोगतने को कहा है तो वहीं मिस्र से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर तुर्की थर घाजा को बचाने के लिए वहां की सरकारों पर दबाव बढ़ने लगा है ऐसे में बाइडन ने नेतनियाहू को फोन करके कहा है कि अमेरिका इसरेल के साथ है इसके बाद अमेरिका का सबसे बड़ा बेड़ा पूर्वी भूमत दे सागर की तरफ रवाना कर दिया गया अमेरिका का ये बेड़ा अपने आप में किसी बड़ी नौसेना के बराबर है और इससे निपटना कई देशों के लिए मुश्किल हो जाएगा यही मैसेज देने के लिए अमेरिका ने अपने सबसे बड़ी फायर पावर इसरेल के करीब तैनात करने का फैसला किया फोर्ट क्लास के करियर के साथ इस बेड़े की ताकक बहुत जबरदस्त है इसमें युएस निवी का ऐरकराफ्ट करियर युएसस जेराल्थोर्ड है जिसमें तिकोन देरेगा क्लास का मिसाइल पूसर है इसमें आरलेक बरक्लास के चार मिसाइल डिस्ट्रोयर है ऐसे बेड़े के साथ रसक के लिए सप्लाइ शिप भी रहते हैं लात में पानी के अंदर दुश्मन को रोकने के लिए एक परमाणु पंडुब्दी भी रहती है। कोई दुश्मन नहीं चाहेगा कि उसके सामने ऐसी चुनौती खड़ी हो जाए। यही भरोसा अमेरिका अब इस्रैल को दिलाना चाहता है। कि समंदर से उपरेशन चलाकर अमेरिका सीरिया पर भी बंबारी कर सकता है। लेबनन के बॉर्डर को भी सेनिटाइज कर सकता है। इस वक्त ये केरियर इस्रैल के खाजा के पश्चिम में भूमध्य सागर में तैनात रहेगा। और वहीं से उपरेशन चलाएगा। उसकी रेंज में लेबनन भी होगा, सीरिया भी होगा, तुर्की भी होगा और मिस्र के आसपास का इलाखा भी होगा। यहीं से ये इस्रैल के एर स्पेस को सुरक्षित रखेगा और हमला भी कर सकता है। ये सब आपरेशन अमेरिका के फोर्ड क्लास का करियर और उसके बीड़े में मौझूद बड़े बड़े डिस्ट्रॉयर पूरा कर सकते हैं ऐसा अमेरिका पहले इराक में कर चुका है उसने अफगानिस्तान में करके दिखाया है और इरान को भी वो लगातार धमकी देता रहा है इसरेल के लिए भी जिराल फोर्ड करियर को भीजना एक बड़ा युद्ध छेट सकता है दुनिया के सबसे बड़े एरक्राफ्ट क्यारियर की यह किसी और देश के पास नहीं बलकि खुद अमारिका के पास है जिसकी वज़े से जो अमेरिकी दुश्मन है वो लगातार धर्राते रहते हैं अमारिका का फोर्ड क्लास क्यारियर दुनिया का सबसे बड़ा एरक्राफ्ट क्यारियर है और इसे CVN 78 भी कहते हैं और यह क्यारियर एक लाग टन का डिस्प्लेस्मेंट पैदा करता है भारत का एरक्राफ्ट क्यारियर आइनस विकरांद इससे आधे से भी कम वज़न का है तो देखिए कितना वज़न इसमें है यहाँ पर एक लाग टन का कम से कम यह है USS Gerald Ford की बात हम यह आपर कर रहे हैं और यह एक्राफ्ट कैरियर नुक्लियर पावर से चलता है यानि इसकी range unlimited है और यह दुनिया में कहीं भी पहुंच सकता है यानि कोई भी कोना हो वहाँ पर इसको आराम से आसानी से पहुंचाया जा सकता है क्योंकि नुक्लियर पावर काई इस्तिमाल करता है और यह एक्राफ्ट कैरियर 56 किलोमीटर प्रदिगंटे की रफटार से समंदर में चल सकता है यह एक कैरियर की बहुत अच्छी रफटार कही जाएगी बहुत बढ़िया रफटार मानी जाएगी यानि कहीं पर भी यह 56 किलोमीटर प्रदिगंटे की रफटार से आसानी से पहुंच सकता है और इस कैरियर पर करीब 3,009 सैनिक तैनात किये जा सकते है यानि कि दुश्मनों के लिए भी यह एक बड़ा टार्गेट बन सकता है और अगर आगे की बात की जाए जो टेक्नालोजी का इस्तमाल इसमें किया जा रहा है इस एरक्राफ्ट कैरियर पर 90 विमान और हेलिकॉप्टर तैनात यहां पर किये जा सकते है यानि कि जो सैनिक है उनको तो यहां पर तैनात किया ही जा सकता है इसके लावा 90 विमान और इसके अंदर हेलिकॉप्टर भी तैनाद किये जा सकते हैं और इनमें 75 तो सिर्फ लडाकू विमान है और अभी इस एरक्राफ्ट कैरियर पर सुपर हॉर्निट विमान तैनाद है इसके लिए अमेरिका ने पूरा जोर लगा दिया है और इसराइल के हवाई अड़े पहले से ही एक्टिव है अमेरिका के वायू सेना से इसराइल को अब एक नई ताकत मिलेगी इसके लिए A-10 थंडर बोल्ट विमान भी है जो नीचे उड़ते हुए टैंकों के पूरे के पूरे दस्तों को खत्म कर सकता है इस विमान को फ्लाइंग टैंक भी कहते हैं जिस पर छोटे हत्यारों की गोलिवारी का वर्क नहीं पड़ता इसके अलाबा अमेरिका के F-15 से लेकर F-16 लड़ा को विमान भी हैं लेकिन असली ताकत जो अमेरिका ने इसरेल को बचाने के लिए उतारी है वो है F-35 फाइटर जेट ये वो फाइटर जेट है जो इसरेल के पास भी है लेकिन अभी उनकी तादाद सिर्फ 40 है लेहाजा मल्टी फ्रंट के लिए इसरेल की वायू सीना को ऐसे बहुत से विमानों की जरूरत पड़ सकती है जिसकी भरपाई अमेरिका की मदद से पूरी होगी F-35 का करीब रहना इसरेल के दुश्मनों को दूर रखने में मदद जरूर करेगा यह आपके सामने दुनिया का सबसे खतरनाक सबसे डेंजरस फाइटर जेट F-35 है यह फिफ्स जनरेशन मल्टी रोल कॉमबैक्ट एरक्राफ भी है इस एक लड़ा को विमान की कीमत एक हजार करोड रुपए के करीब है यह अमारिका का सबसे महंगा फाइटर प्लेइन है यह एक स्टेल्थ फाइटर जेट है जिसका साफ तोर पर मतलब हुआ यह कि रेडार इसे ट्राक नहीं कर पाएगा जो रेडार की पकड़ में नहीं आएगा और इसकी बॉड़ी पर एक खास किसम की कोटिंग होती है जो कि रेडार तरंगों को एब्जॉब कर लेता है और इसके लावा इस स्पाइटर जिट का रेडार, एबियोनिक्स और सभी सेंसर जो है वो बहुत मजबूत होते हैं और इसी वज़े से ये दूर से खत्रे को सेंस कर लेता है लेकिन इसके अलावा इसकी क्या खासियत है पाइलेट का हेलमेट भी बहुत खास होता है जिसकी कीमत तीन करोर रुपए होती है देखें ये कॉक्पिट है और कॉक्पिट में पाइलेट जब बैठता है तो एक खास तरह का हिलमेट लगाता है जिस हिलमेट की कीमत कीमत तीन करोर रुपए के आसपास होती है इसरेल ने गाजा पटी को तंदूर की भटी में बदल दिया है इस वक्त भी गाजा पर स्ट्राइक हो रही है और अपनी टेंक आर्मी को आगे बढ़ाने से पहले इसरेल पूरी तरह हमास के बेस को खत्म करने में जुट गया लेकिन सच ये भी है कि गाजा में बंबारी से आम लोगों की जान जा रही है जिसमें बच्चों की तादार बहुत ज्यादा है खाजा पट्टी को इसरेल ने आग की भठी बना दिया है पिछले 48 घंटे से लगातार गाजा पट्टी पर इसरेल के लड़ा को विमान बं बरसा रहे हैं गाजा पट्टी के अंदर से लगातार धुआ और आग उड़ती देखी जा रही है एक तरफ इसरेल ने अपने मरकावा टैंकों को गाजा की तरफ रवाना कर दिया है और तूसरी तरफ दे टाइमस ओफ इसरेल अखबार के मताबिक गाजा पट्टी पर इसरेल के लड़ा को विमानों ने 800 ठिकानों पर बंबार्डिक की है इन हमलों के बाद पूरी गाजा पट्टी के अंदर चीफ पुकार मची होई है जो खबरें गाजा पट्टी के अंदर से आ रही है वो दिल दहला देने वाली है गाजा पट्टी से आए वीडियो ये दिखा रहे है कि वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोग मारे जा रहे है हमास की सरकार का दावा है कि गाजा पट्टी के अंदर बच्चों की मौत भी हो रही है इस पूरे इलाके में जनासे पर जनासे निकल रहे है लोगों के पास वक्त ही नहीं है सोचने का कि वो आखिर करें तो क्या करें क्योंकि एक धमाका होता है इमारत किरती है और फिर भगदर के साथ ही रेस्क्यो आपरेशन शुरू हो जाता है और फिर जनाजे उटने लगते हैं पूरे घाजा के अंदर इस वक्त यही मनजर नजर आ रहा है यह इसरेल के अंदर गुस्सा है जो घाजा पट्टी के लोगों पर खहर बनकर तूड रहा है घाजा पट्टी में लगबग 20 लाख लोग रहते हैं लेकिन इसरेल पर हमास का हमला इतना कूर और भयान कर था कि इसरेल के अंदर गुस्से की लहर दौड गए जिस तरह हमास ने हमला करके इसरेल के निहत्थे नागरिकों को भून डाला और महिलाओं बुजर्गों और इसरेल के सैनिकों को कैद कर घाजा पट्टी ले गए अब इसरेल ने भी बेरहम हमला लेना शुरू कर दिया है बेन्यमिन नेतनियाहू खुद इस पूरे हमले का नेत्रित तो कर रहे है रविवार के दिन नेतनियाहू की दो तज़वीरें सामने आई हैं जिसमें ये नजर आया कि नेतनियाहू इसरेल की एरफोर्स के दफ्तर के अंदर मौजूद है और घाजा पट्टी के अंदर हो रही बंबार्डिंग पर पूरी नजर और निगाह रखे हुए हैं घाजा पट्टी के अंदर अब मानवा धिकारों का उलंगन बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है लेकिन इसरेल डेफोर्स पहले ही ये कह चुकी है कि ये जंग हमास ने शुरू की है इसलिए घाजा के अंदर गिर रही हर लाशों का जिम्मेदार हमास है इस्रेयल के प्रधान मंत्री ब्यन्यमिन नेतन्याहू राजश्री के नाम सम्मोधन के वक्त पहले ही ये कह चुके थे कि अब घाजा पट्टी के लोग कहीं और चले जाएं क्योंकि वो हमास के आखरी आतंकी को तलाश करेंगे इसके लिए चाहे जो भी करना पड़े מה שקרה היום לא נראה בישראל ואני אדאג שזה לא יקרה יותר הממשלה כולה מתייצבת מאחורי ההחלטה הזאת צהל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס נקה בעימת חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שם הוללו למדינת ישראל ולאזרחיה लेकिन जहाँ पर 20 लाग की घनी आबादी हो और जो जगे पूरी तरह से नाकाबंदी में घिरी हो जहाँ से बाहर निकलने के भी सिर्फ दो दर्वाजी हो और वो भी टोल गेट जैसे ऐसे दुनिया के बड़े क्याद खाने से निकल कर भाग पाना कोई हसी खेल नहीं है दुनिया गाज़ा पट्टी को एक खुली हवा वाला कैद खाना कहती है गाज़ा पट्टी सिनाई प्राइद्वीव के उत्तर पूरों में भूमध्य सागर के साथ 363 वर किलोमीटर में फैला हुआ अक्षत रहे गाज़ा पट्टी का वो बॉडर जो इसरेल से मिलता है वो बॉर वो वायर और इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस के जरिये सुरक्षत एक अभेद्य सीमा की तरह नजर आता है गाज़ा से बाहर निकलने के लिए दो गेट है पहला गेट इसरेल की तरह खुलता है और गाज़ा का दूसरा गेट एजिप्ट के सिनाई प्रायद्रीप की तरह खुलता है जहां पर इसरेल का नियन प्रण जादा है और एजिप्ट का कम मैं इस वक्त इसरेल में मौजूद हूँ और इसरेल के आर्थिक राजधानी तेल अवीब से गाज़ा पट्टी 90 किलोमीटर की दूरी पर है गाज़ा पट्टी सेही हमास की तरब से इसरेल पर रॉकेट्स और मिसाइल दागे गए गाज़ा पट्टी दुनिया के सबसे घणी इनसानी आबादी वाले इलाकों में से एक है जहां सिर्फ एक किलोमीटर के दारे में साढ़े पाँच हजार लोग रहते हैं यहां पर बिचली, पानी और खाने पीने के सामान की सप्लाई इन ही गेट से होती है लेकिन अब इस्राइल के लीडिंग न्यूज वेबसाइट दे टाइमस ओफ इस्राइल ने ये कहा है कि इस्राइल के उर्जा मंत्री ने आदेश दिया है कि गाज़ा के अंदर पानी, बिचली, इंधर और खाने पीने की सप्लाई को काट दिया जाए ऐसी स्थिती में यहां रहने वाले 20 लाख लोगों के लिए जीवन का बहुत संकट हो जाएगा अगर देखा जाए तो इस्राइल ने गाज़ा के 20 लाख लोगों को नाकबंदी करके घेद लिया है अनुमान है कि घाज़ा के अंदर 14,44,000 लोग शरनार्थी कैंप्स में रहते हैं संयोक्त राश्रिक मताबे घाज़ा की 65 प्रतिशत से अधिक आबादी गरीबी रेखा के नीचे रहती है घाज़ा में 50 प्रतिशत लोगों के उम्र 19 साल से कम है घाज़ा की 3-4 थाई भूमी खेती यो क्या है 16 साल की नाके बंदी की वज़ा से घाज़ा के अंदर बेरोज़गारी के दर 40 प्रतिशत तक है घाज़ा के अंदर रहने वाले फिलिस्तीनियों का दस्वा हिस्सा सामानने परिस्थितियों में छोटी मोटी नौकियां करने के लिए हर दिन इस्रैल की यात्रा करता है जहां उन्हें रात भर रुकने की अनुमती नहीं है 1948 में इस्रैल के निर्मान के बाद अगले दो दस्कों तक काजा पट्टी पर मिस्ट का कपजा रहा लेकिन 1967 में इस्रैल का सिक्स डे वार में अपने अरब पड़ोसियों पर जीत के बाद अगले 38 सालों तक काजा पट्टी पर इस्रैल ने अपना नियंत्रण पणाये रहा अपने नियंत्रन के दौरान इसरेल ने गाजा पट्टी के अंदर भी 21 यहूदी बस्तियों का निर्मान किया था लेकिन साल 2005 में अंतराश्वी और घरेलू दबाओ के तहल इसरेल ने गाजा से लगबद 9000 इसरेली निवासियों और अपनी आर्मी को गाजा पट्टी से वापिस बुला लिया था जिससे इस इस इसलाके पर फिलिस्तीन का राज हो गया लेकिन धीरे धीरे ये पूरा इलाका हमास का गड़ बन गया हमास में अब इसरेल पर बहुत प्रूर हमला किया है जिसके बाद यहां इसरेल के हमलों में बड़ी संख्या में फिलिस्तीनी भी मारे जा रही है मदा कि अचीं मुदाँद म理ा अचीं का पिजिक ए लुका उल्का का भी उाया integra कि अचीं हमाने। मेर कि अल्का कि उल्का कि उल्कांव होगा है कि अगर इसराइल गाजा के अंदर अपने टैंक ले जाता है तो फिर ये जरूरी है कि अपने टैंकों को बचाने के लिए पहले गाजा पट्टी के सारे हमास के ठिकाता है कि हमास के पास एंटी टैंक मिसाइल भी हो सकते हैं जिसकी वज़े से इसराइल के टैंकों को बड़ा खत्रा भी हो सकता है